Hello dear students, welcome to bestapproach। आज हम लोग सेट एंड रिलेशन के एक्सरसाइज टू का क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन करेंगे। इस क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, let R and S be two equivalence relation in a set A. Then हमें बताना है कि आर यूनियन एस इक्विवेलेंस है या आर इंटरसेक्शन एस या आर माइनस एक्स, इसमें से कौन सा इक्विवेलेंस रिलेशन है। तो हम एक सेट ले लेते हैं। एक सेट ए लिया हमने और उसके एलिमेंट्स हैं वन, टू एंड थ्री। तो हमने इसमें से दो रिलेशन बनाए, एक तो हमने आर बनाया और एक एस बनाया, और आर और एस दोनों इक्विवेलेंस होने चाहिए। तो इक्विवेलेंस होने चाहिए तो क्या हमें one comma one, two comma two और थ्री कॉमा थ्री ये तो लेना ही लेना है क्योंकि हमें रिफ्लेक्सिव चाहिए। और फिर हम क्या ले लेते हैं इसमें वन कॉमा टू लिया और टू कॉमा वन। तो देखो यहाँ पे क्या होगा, वन कॉमा टू हमने लिया है तो टू कॉमा वन भी है तो ये सिमेट्रिक है। अब वन कॉमा टू और टू कॉमा वन है तो इससे क्या बन के आएगा, वन कॉमा वन बन के आएगा। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये ट्रांजिटिव भी हो जाएगा। तो एक तो ये हो गया इक्विवेलेंस रिलेशन ये। दूसरा हम क्या बना रहे हैं, दूसरा हमने लिया one comma one, two comma two, three comma three और हम ले लेते हैं वन थ्री और थ्री वन। तो ये भी एक इक्विवेलेंस रिलेशन है इसमें। तो अब हमें क्या करना है, हमें बताना है कि आर यूनियन एस जो होगा वो क्या होगा। तो आर यूनियन एस अगर हम बनाएंगे तो देखो क्या बनेगा हमारे पास, एक तो आएगा वन कॉमा वन, एक तो आएगा two comma two, three comma three, one comma two, two comma one, one comma three and three comma one, ये आ जाएगा। तो अभी देखो ये रिफ्लेक्सिव तो है, ये दिख रहा है यहाँ से क्योंकि वन, वन कॉमा वन है, two comma two, three comma three ये भी है। अब यहाँ पे देखो वन कॉमा टू है, टू कॉमा वन है और वन कॉमा थ्री है, थ्री कॉमा वन है, तो ये सिमेट्रिक भी है। लेकिन अगर हम टू कॉमा वन और वन कॉमा थ्री लेते हैं, two comma one and one comma three, तो इससे रिजल्टेंट क्या आएगा, टू कॉमा थ्री ट्रांजिटिव के लिए। तो इसमें तो कहीं टू कॉमा थ्री है नहीं, तो ये ट्रांजिटिव नहीं है। ट्रांजिटिव नहीं है अगर तो इक्विवेलेंस रिलेशन नहीं होगा। अब दूसरा हमें क्या चेक करना है, आर माइनस एस चेक कर लेते हैं पहले, third option. R minus S क्या आ जाएगा, देखो पहले तो इनका इंटरसेक्शन देख लो क्या है, one one two two three three है, और आर माइनस एस क्या होगा, ये हो जाएगा वन कॉमा टू और टू कॉमा वन। तो ये तो साफ दिख रहा है ये बस सिमेट्रिक है, ना ही ये ट्रांजिटिव है ना ही ये रिफ्लेक्सिव है, तो ये क्या हो जाएगा, ये भी नहीं हो सकता इक्विवेलेंस रिलेशन। अब बी ऑप्शन देखते हैं। बी ऑप्शन क्या है, आर इंटरसेक्शन एस है, तो आर और एस का इंटरसेक्शन निकालेंगे तो क्या आएगा, वन कॉमा वन आएगा, टू कॉमा टू आएगा और थ्री कॉमा थ्री आएगा। ठीक है, तो इससे देखो, आ, इसमें देखो ये रिफ्लेक्सिव भी है और ये सिमेट्रिक भी है और ये ट्रांजिटिव भी है। तो अगर ऐसा है तो आर इंटरसेक्शन एस जो है यही हो जाएगा आपका इक्विवेलेंस रिलेशन और यही ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। ओके।